नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी एक और न्यू वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे हम किसी भी three M M, five M M L E D को डायरेक्ट 220 वोल्ट एसी से जला सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास दो L E D five M M की और एक थ्री एम एम की है। तो three M M, five M M कोई भी हमारी जो कलर एलईडी होती है बहुत ही कम वोल्टेज पे जलती है। अब दोस्तों इसका यूज हम कहाँ करते हैं, 220 वोल्ट एसी से जला के इसका यूज हम कहाँ करते हैं। तो जैसे कि मान लीजिए आपके पास कोई बोर्ड हो, प्रेस का इंडिकेटर हो, आयरन का इंडिकेटर हो, अगर वो ख़राब हो जाता है तो आप परेशान होते हैं कि ये इंडिकेटर कहाँ मिलेगा। कहीं मिल जाता है तो आप लगा लेते हैं, नहीं मिलता है तो इस वीडियो को देखने के बाद आप कहीं भी कोई इंडिकेटर आपका ख़राब होगा, बड़े आराम आसान तरीके से उस इंडिकेटर को आप फिर से बना लेंगे और बहुत ही कम पैसे में। तो इन्हीं सब काम के लिए हमें ये three M M, five M M L E D को डायरेक्ट 220 वोल्ट एसी से जलाना पड़ता है। वैसे आप इस वीडियो को देखने के बाद अगर ये इंडिकेटर आप बनाना सीख लेते हैं तो आप जहां भी आपको ज़रूरत हो वहां पे बना के यूज में ले सकते हैं। तो दोस्तों देखिए इस क्या है, आप इंडिकेटर के लिए छोटा से छोटा एलईडी आप यूज करते हैं, चूँकि देखने में थोड़ा अच्छा लगता है। कहीं आपको three M M L E D देखने को मिलेगा, कहीं फाइव एम एम देखने को मिलेगा, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यहाँ फाइव एम एम की एक एलईडी लेते हैं, जो मेरे पास एक रेड कलर की है, इसलिए ले रहा हूँ कि इसकी रोशनी थोड़ी सी तेज़ होती है, आपको दिखाने में आसानी होगी। तो यहाँ क्या करना है, हमें ये फाइव एम एम की एलईडी लेके उसके साथ एक हमको रजिस्टर इसके साथ सीरीज में कनेक्ट करना होगा। तो अभी मैं बताऊंगा कि कितने वैल्यू का आपको रजिस्टर लेना है। तो जैसे कि यहाँ देख सकते हैं हमारा जो एलईडी होता है, बड़ा वाला लेग प्लस होता है, छोटा वाला लेग माइनस होता है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, जो रजिस्टर एक लेंगे इसको सीरीज में कनेक्ट करेंगे। सीरीज में कैसे, इसके किसी भी एक लेग में आप इसको कनेक्ट कर दीजिए, आपका ये सीरीज एलईडी और आपका रजिस्टर सीरीज में जुड़ जाएगा। जैसे कि यहाँ देखिए इसका प्लस वाला, मैं प्लस वाले में ही इसको इस तरह से लपेट देता हूँ। यहाँ पे आप सोल्डरिंग भी कर सकते हैं, ठीक है। अब ये हमारा जो एलईडी इस रजिस्टर के साथ सीरीज में जुड़ चुका है। अब एक चीज़ आपको मैं यहाँ बता दूं, क्योंकि मैं इसको डायरेक्ट एसी से जलाने वाला हूं, तो यहाँ हमें अब प्लस माइनस देखने की ज़रूरत नहीं होती है, ठीक है। आप किसी में भी सप्लाई जोड़ सकते हैं। जब हम डीसी से जलाते हैं तब हमें यहाँ प्लस माइनस देखने की ज़रूरत पड़ती है। तो जैसे कि मेरे पास देखिए यहाँ डायरेक्ट 220 वोल्ट एसी सप्लाई है, मैं इसमें यहाँ डायरेक्ट लगा देता हूँ, लेकिन थोड़ी इस तरह से अगर आप चेक करते हैं तो थोड़ी सावधानी बरतिएगा, क्योंकि करंट भाई किसी को लग सकता है, ये किसी को पहचानता नहीं है। तो यहाँ सही से कनेक्ट नहीं हो पा रहा है, ठीक है दोस्तों। देखिए हाँ, यहाँ पे देखिए सही से कनेक्ट नहीं हो पा रहा, मैं तार से आपको जोड़ के दिखा देता हूँ। तो यहाँ देखिए मैं प्लग ले लिया हूँ और यहाँ प्लग लगा दूंगा, चूँकि ये डायरेक्ट है, यहाँ भी सावधानी बरतना है, कहीं अगर टच हुआ तो हमारा जो है यहाँ लाइन भ्रष्ट हो जाएगा। देखिए यहाँ पे आप देख सकते हैं जो हमारा एलईडी है वो फुल रोशनी के साथ ग्लो हो रहा है। देखिए यहाँ पे ये आपको कैमरे में ब्लिंकिंग नज़र आ रहा होगा कि कैमरे में ब्लिंक नज़र आ रहा है, लेकिन यहाँ रियली में यहाँ ब्लिंक नहीं हो रहा है। जब कोई भी हम एलईडी को एसी से जलाते हैं तो वो कैमरे में हमें ब्लिंकिंग बताता है, ठीक है, लेकिन ये ब्लिंक नहीं कर रहा है, बहुत ही अच्छी तरीके से जल रहा है, ठीक है। तो ये रहा हमारा फाइव एम एम एल जलाने का, तो इस तरह से जला सकते हैं। अब दोस्तों यहाँ बात कर लेते हैं, अगर थ्री एम एम जला, जलाना है तो भी आपको क्या है, इसी रजिस्टर का यूज करना है। इसका रजिस्टर का मैं सबसे पहले आपको वैल्यू दिखा देता हूँ और बता देता हूँ। अगर आपको कलर कोड आता होगा तो यहाँ आप वैल्यू पढ़ लिए होंगे। वैसे जानकारी लिए बता दूँ, ये जो हमारा रजिस्टर है ये हंड्रेड किलो ओम का रजिस्टर है, ये क्वार्टर वाट का रजिस्टर है, ठीक है। तो इस तरह का आप रजिस्टर लेके हंड्रेड किलो ओम से थोड़ा सा अधिक भी ले लेंगे तो भी आपका ये एलईडी सही से जलेगा, ठीक है। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।